मेरे उत्राखंड में दूर पहाड़ें उपर गाओं बसे हैं और वही पर है स्कूल भी यहां जीवन थोड़ा कठिन है इस साल प्रात्मिक विद्याले के 70,000 सिक्षकों में से 41,000 सिक्षकों ने पहाड़ी गाओं के स्कूलों से मैदानों में ट्रास्पर करने के आविदन किय यह संक्या बताती है कि स्कूलों में सिक्षा देने के बजाए शिक्षक आराम की जगर है न पसंद करते हैं यही कारण है कि हमारे परते गाओं में स्कूल तो है लेकिन 25,000 से जादा परतिमाह वेतन पाने वाले सिक्षक मन लगा अगर पढ़ाते नहीं है वे गाओं में भी गुणवत्ता वाली शिक्षा नहीं पा रहे हैं लेकिन इस अंदेर गर्दी में कहीं उजाले की किर्णे भी हैं आज मैं ऐसी ही आश्रा की किर्णे दिखाने ले चलती हूँ अपने दुंगरी गाओं की स्कूल में डुंगरी स्कूल सडक से तीन किलोमेटर सीधी चड़ाई पर बसा एक पहाडी गाओं गाओं की बीच में ही है स्कूल जहां एक सिक्षक है दौलत बिष्ट जो इसी गाओं में रहकर बच्चों को स्कूल के दिन के अलाओ छुट्टी के समय भी पढ़ाते हैं कि ये बिद्जयले जो है एक इसमी मेरा परिवार घर जैसा महालमा ने में इनको देते गाओं यहां ठायराओ के लिए पूरे साधन है मेरी माने मुझे कहा कि वेटां जैसे बक्चे जैसे भाई बहन के रह है कुछ प्रकार से बजिशकू के बच्चे भी हैं यह प्रणा मेरे को मेरी माने जी गुजी अच्छे दूं से पढ़ाई करते हैं, और हमारे यहां के बच्ची नवोदय मेरी निकले हैं, जब छुट्टी भी रहती है, उसके बावजुद भी गुजी यहां पर बच्चों को बुलाते हैं, पढ़ाते हैं. अच्छे से पढ़ाते हैं, खेल, पूच सिकाते हैं, गाना सिकाते हैं, दानसा सिकाते हैं. अन्या अध्यापको, जो कि गाउं में रहने की बजाए आराम की जगर रहना पसंद करते हैं, उनके लिए डुंगरी गाउं के दौलत से बिष्ट एक अच्छा उडारण है. सुवे से लेकर के सांतु मेरी गत्य बीदी एक दिरंतर चलती रहती है, बच्चे हांसे नहीं जा रहे हैं, छोटी की बाद भी, मैं हर साल पर जितने बच्छे कक्षा पाने हैं, उनको सब को नवज़े की टेजलाता हूँ और नवज़े की त्यारी कराता हूँ. क्या करना सबसे पहले एक, दो, चीन संग्चाये हैं. कि अपते हैं.